आज के वीडियो में हम लोग cube and cube root के जो भी चैप्टर में WORKSHEET दिए हुए हैं उस WORKSHEET के सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर में आपका टोटल WORKSHEET दो है, WORKSHEET 1, WORKSHEET 2, उसके बाद आपका होगा value based question, then आपका होगा BRAIN TEASER, उसके बाद आपका होगा HOTS क्वेश्चन और लास्ट में SUBJECT ENRICHMENT। तो जितने भी आपके WORKSHEET और जो भी क्वेश्चंस है या value based question है वो सारे आपको टाइम लाइन के अकॉर्डिंग डिस्क्रिप्शन में अरेंज होंगे। जो भी आपको WORKSHEET देखना है, BRAIN TEASER देखना है या फिर HOTS क्वेश्चन देखना है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जो टाइम लाइन बना होगा, टाइम स्टैम्प बना होगा, उस पर टैब करेंगे, आपका वो WORKSHEET ओपन हो जाएगा। सो, हम लोग WORKSHEET 1 को डिस्कस करने जा रहे हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन हो गया फाइंड द CUBE, यानी आपको CUBE निकालना है। देखिए जैसे चैप्टर का नाम ही है cube and cube root, यानी CUBE मतलब क्या होता है, पावर 3। अगर किसी नंबर को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका CUBE निकलता है। ओके, जब कोई भी नंबर को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका CUBE निकलेगा। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन दिया है कि find the cube of 8, 13, 17, 1.3, 0.06, ये आपका 10 क्वेश्चन है, तो इसका CUBE निकालना है। तो CUBE में सिंपली क्या है कि आपको मल्टीप्लाई कर देना है, जो भी नंबर है, जो भी आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं उस क्वेश्चन को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा डैट इज योर CUBE, ये आपका CUBE कहलाएगा। फर्स्ट में आपका हो जाएगा 8 इंटू एट इंटू एट फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। सेकेंड में आपका हो जाएगा 13 इंटू थर्टीन इंटू थर्टीन टू वन नाइन सेवन। इस तरीके से आप सारे नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा वही आपका CUBE कहलाएंगे। ओके, यहाँ ध्यान से देखना है। देखिए यहाँ पे 0.06, 0.06, 0.06, इसको 3 बार मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पॉइंट के बाद आपका 2 डिजिट है, यहाँ ही पॉइंट के बाद 2 डिजिट है और यहाँ ही पॉइंट के बाद 2 डिजिट है, तो यहाँ आपका पॉइंट के बाद 6 डिजिट हो जाएगा। ओके, जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो सिंपल आपको ये ध्यान रखना है कि पॉइंट हम कहाँ एडजस्ट करें। ओके, जैसे क्वेश्चन 4 में देखिए 1.3, 1.3, 1.3, आप 1.3 को यानी 13 को 3 बार मल्टीप्लाई कर लीजिए तो उसका आंसर आएगा 2197। और यहाँ मल्टीप्लाई में देखिए, मल्टीप्लाई में आपको पॉइंट के बाद एक डिजिट, पॉइंट के बाद 2 डिजिट और पॉइंट सॉरी पॉइंट के बाद एक डिजिट, फिर यहाँ पॉइंट के बाद एक डिजिट, यानी 3 डिजिट हो गए पॉइंट के बाद। तो यहाँ पे आपको पॉइंट के बाद 3 डिजिट दिए हुए हैं। ओके, इसी तरीके से आपको पॉइंट का एडजस्टमेंट करना है। यहाँ देखिए four into four into four यानी सिक्सटी फोर हो गया, और यहाँ पॉइंट के बाद एक, पॉइंट के बाद फिर यहाँ पे एक और पॉइंट के बाद एक, तो टोटल तीन हो गए। तो यहाँ पे पॉइंट के बाद तीन डिजिट आपके आ गए। इसी तरीके से आप सारा क्वेश्चन को बनाएंगे जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, फ्रैक्शन होगा तो फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस होगा तो माइनस में हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। और CUBE में जब भी कोई भी नम क्वेश्चन में माइनस दिया रहेगा, नंबर में माइनस दिया रहेगा, तो उसका आंसर भी माइनस में ही आएगा, क्योंकि CUBE में क्या होता है, माइनस माइनस, मान लीजिए ये माइनस और माइनस कैंसिल हो जाता है, ठीक है, लेकिन एक माइनस आपका बच जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे माइनस थ्री फोर थ्री आंसर में आ जाता है। तो जब भी कोई भी नंबर को अगर मल्टीप्लाई करते हैं, वो नंबर आपका इवन में है तो उसका आंसर हमेशा पॉजिटिव में आएगा। अगर किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, वो नंबर ऑड में है, उसके आगे माइनस का साइन है, ठीक है, तो उसके आंसर में हमेशा माइनस ही आएगा। ओके, तो हमेशा यहाँ देखिए CUBE में हम लोग कोई भी नंबर को तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री क्या होता है, आपको ऑड नंबर होता है, तो ऑड नंबर होगा तो उसका आंसर हमेशा माइनस में ही आएगा, ये आपको ध्यान देना है। ओके, जब नंबर को दो बार मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाता है, लेकिन जब नंबर तीन बार मल्टीप्लाई होता है तो माइनस माइनस कैंसिल होने के बाद एक माइनस आपका बच जाएगा, वही आपका आंसर में माइनस हो जाता है। ओके, तो इस तरीके से हम लोग जो भी क्वेश्चन माइनस होंगे तो उसका आंसर भी आपको माइनस में ही आएगा। क्वेश्चन सेकेंड है, which of the following are perfect cube. कौन से जो इसमें नंबर दिए उसे कौन सा परफेक्ट CUBE है वो आपको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले आपका हो गया फोर जीरो नाइन सिक्स। तो हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से फोर जीरो नाइन सिक्स का प्राइम फैक्टर निकालेंगे। तो प्राइम फैक्टर निकालने के बाद देखिए यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री टाइम्स, फिर यहाँ टू थ्री टाइम्स, फिर यहाँ टू थ्री टाइम्स और टू आपका थ्री टाइम्स हो गया। यहाँ देख रहे होंगे आप लोग कि टू का जो है आपको पेयर बन, ये थ्री टाइम्स बना, ट्रिपल पेयर बना हुआ है। यहाँ देखिए यहाँ थ्री टाइम्स है, यहाँ भी थ्री टाइम्स है, यहाँ भी थ्री टाइम्स है, यहाँ भी थ्री टाइम्स है, यानी all factor in group in triplet, जितना भी फैक्टर है वो आपको ट्रिपलेट में ग्रुप्ड है, इसलिए यह परफेक्ट CUBE है। अगर कोई भी फैक्टर ट्रिपलेट में नहीं होगा, मान लीजिए यहाँ पे आपका तीन है, अगर किसी में दो रहता तो आपका परफेक्ट CUBE वो नहीं होगा। इसलिए जो भी फैक्टर निकालेंगे, फैक्टर निकालने के बाद तीन में उसको ग्रुपिंग करेंगे और तीनों में ग्रुपिंग अगर हो जाएगा तो आपका प्राइम फैक्टर, it means आपका वो परफेक्ट CUBE कहलाएगा। देखिए वन जीरो एट का निकाला गया है, वन जीरो एट में देखिए आपका three into three three into three है और यहाँ टू इंटू टू है। ओके, तो यहाँ पे आपका टू का तीन फैक्टर नहीं है और यहाँ थ्री का तीन है, तो ये आपको क्या हो गया, ट्रिपलेट के फॉर्म में नहीं हुआ, इसलिए आपको ये परफेक्ट CUBE नहीं है। ट्रिपलेट के फॉर्म में होने के लिए ये आपको दो जो है तीन बार होना चाहिए था, अगर दो तीन बार रहता तो आपका परफेक्ट CUBE हो जाता, दो तीन बार नहीं है इसलिए आपका ये परफेक्ट CUBE नहीं है।
अगेन 392 का प्राइम फैक्टर निकाला गया, इसमें देखेंगे यहाँ भी आपका 2 का 3 टाइम्स है और 7 का 2 टाइम्स है, यहाँ भी आपको 7 का 3 फैक्टर नहीं बना है, इसलिए ये भी आपका परफेक्ट क्यूब नहीं होगा। अगेन आपका 27,000 है, ओके, तो इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो इसमें देखिए तीनों का ग्रुपिंग हो गया है, आपको यहाँ तीन, यहाँ पे 3 का ग्रुपिंग है, यहाँ भी 3 का ग्रुपिंग है, ये भी आपका 3 का ग्रुपिंग हो गया, इसका मतलब ये आपको परफेक्ट क्यूब होगा। अगेन आपको minus sixty four by one three three one है, हम लोग इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे। तो प्राइम फैक्टर निकालने के बाद minus four by eleven, minus four by eleven, minus four by eleven, देखिएगा यह भी आपका 3 हो गया और नीचे का नंबर भी आपका 3 हो गया, दोनों 3 3 हो गया, इसलिए आपका ये परफेक्ट क्यूब होगा। Okay, now question 3, find the smallest number which 2560 must be multiplied so that the product is a perfect cube. तो हमें इतन-, एक स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है जो 2560 में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आपका परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। यानी ऐसा कौन सा स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको हम लोग 2560 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर आएगा वो आपका परफेक्ट क्यूब कहलाएगा। तो सबसे पहले हम लोग 2560 का प्राइम फैक्टर निकालेंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, प्राइम फैक्टर निकाला गया है तो 2 इंटू टू इंटू टू, यहाँ भी two into two into two है, फिर again two into two into two है, यानी 3 टाइम्स 2 आपको आ गया है 3 बार। और लेकिन यहाँ 5 में क्या बेचारा अकेले रह गया, अकेले रह गया तो यहाँ क्या है आपको नंबर फॉर्म नहीं हो रहा है, तो आपको यहाँ पे पेयर बनाने के लिए 2 और एक्स्ट्रा 5 चाहिए, 2 एक्स्ट्रा 5 चाहिए, इसलिए यहाँ लिखा गया है here triplet of 5 is not form, क्योंकि 5 का ट्रिपलेट फॉर्म हुआ नहीं है, तो फॉर्म होने के लिए 2 और 5 चाहिए, तो 2 5 यहाँ अगर लिखेंगे तब ना ट्रिपलेट हो जाएगा, ठीक है। तो 2 5 हमको और चाहिए, तो 2 5 देने के लिए आपका रिक्वायर्ड नंबर क्या हो गया, 25 हो गया। यहाँ पे 2 5 हमको और ज़रूरत है, तो अगर हम 25 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो नंबर आएगा वो परफेक्ट क्यूब कहलाएगा। यानी 2560 में हम 25 मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा नंबर हो जाएगा 64,000, और 64,000 जो है वो 40 का क्यूब है। आपको प्राइम फैक्टर यहाँ निकाल के दिखाया गया है। अगेन क्वेश्चन नंबर 4, अब देखिए यहाँ पे क्या है, find the smallest number which 8788 be divided so the quotient is a perfect cube. अब इसमें क्या करना है, एक ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है जिसको डिवाइड करने के बाद ये नंबर जो है परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। यानी 8788 में हम लोग कौन सा नंबर डिवाइड करेंगे जो हमारा आंसर जो आएगा वो परफेक्ट क्यूब कहलाएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे। प्राइम फैक्टर निकालने के लिए two into two into thirteen into thirteen into thirteen, देखिए यहाँ पे 13 का आपको क्या ट्रिपलेट बन गया है, बट 2 का ट्रिपलेट नहीं बना है, यानी क्या हो गया, ये आपको नंबर एक्स्ट्रा हो गया।
देखिए ये आपको नंबर एक्स्ट्रा हो गया, यानी टू इंटू टू फोर क्या है आपको एक्स्ट्रा है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, triplet of two is not form, two का ट्रिपलेट फॉर्म नहीं हुआ है, यानी क्या है आपको इसका नंबर हो गया आपको फोर, तो फोर जो है वो आपको एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा है तो एट सेवन एट एट में फोर को डिवाइड कर देंगे तो हमारा आएगा टू वन नाइन सेवन, और टू वन नाइन सेवन जो है थर्टीन का CUBE है। ओके, तो मल्टीप्लाई में हम लोग क्या करते हैं, आपका जो भी नंबर घटेगा उसको मल्टीप्लाई करते हैं, जो भी आपको ट्रिपलेट घटेगा उसे मल्टीप्लाई करते हैं, और डिवाइड में जो ट्रिपलेट आपको बढ़ेगा उसको हम लोग डिवाइड करते हैं। ये आपको नंबर जो बढ़ गया, जैसे टू इंटू टू बढ़ गया नंबर, इसमें एक्स्ट्रा हो गया, इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे। और मल्टीप्लाई में क्या है आपका, इसमें जो नंबर घटेगा यहाँ पे उस नंबर को हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। ओके, दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। उसके बाद ट्रू फॉल्स है। फर्स्ट में आपका हो गया six fifty is not a perfect cube, सही बात है। अब परफेक्ट CUBE में end with two zero, perfect cube हमेशा जो है तीन जीरो से खत्म होता है, दो जीरो से नहीं, तीन जीरो से होगा खत्म, ठीक है, तीन जीरो होगा या छः जीरो होगा। परफेक्ट CUBE ऑड नंबर में नॉट ऑलवेज बी ऑड, तो हमेशा ऑड नंबर का परफेक्ट CUBE ऑड ही आता है और इवन नंबर का परफेक्ट CUBE इवन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आपको क्या हो गया, फॉल्स हो गया। Cube of negative numbers are negative, यह सही बात है। जब भी कोई भी नंबर आपका निगेटिव में दिया हुआ है और उसका CUBE निकालेंगे तो उसका आंसर भी निगेटिव में ही आता है। Question five, for a number to be a perfect cube it must have prime factor triplet. अगर किसी भी नंबर का परफेक्ट CUBE निकालते हैं तो उसका प्राइम फैक्टर हमेशा ट्रिपलेट होना चाहिए, सही बात है, हमेशा ट्रिपलेट रहेगा तभी वो CUBE बनेगा। ओके, तो ये आपका WORKSHEET 1 था। Now worksheet two, worksheet two में आपका find the cube of the following by prime factorisation, यानी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के द्वारा आपको CUBE निकालना है। ओके, CUBE ROOT निकालना है, सॉरी CUBE ROOT निकालना है। तो जो आपका नंबर दिया हुआ है उसका हम लोग प्राइम फैक्टर निकालेंगे, जैसा कि यहाँ पे निकाला हुआ है। और प्राइम फैक्टर निकालने के बाद आप उस नंबर को ट्रिपलेट के फॉर्म में ग्रुप करेंगे, तीन तीन के ग्रुप में बनाएंगे उसको, ठीक है। यहाँ पे आपका तीन का ग्रुप बना हुआ है, ये भी आपका तीन का ग्रुप बना हुआ है और ये भी आपका तीन का ग्रुप बना हुआ है। और तीनों ग्रुप में से आप एक एक नंबर को ले लेंगे। इसका तीन का ग्रुप है तो आपको दो हो गया, इसका तीन का ग्रुप तीन है, फिर इसमें एक आपको तीन हो जाएगा, और यहाँ पे आपको थ्री है तो ये भी आपको थ्री यहाँ पे हो जाएगा। और तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा वही आपका CUBE ROOT कहलाएगा। ओके, Now question second one seven two eight, इसका भी हम लोग प्राइम फैक्टर निकालेंगे। प्राइम फैक्टर निकालने के बाद तीन तीन में ग्रुपिंग करेंगे और ग्रुपिंग करने के बाद क्या होगा, यहाँ पे हम लोग इसको कॉमन निकाल लेंगे। एक कॉमन यहाँ से निकल जाएगा, एक कॉमन इसमें से निकल जाएगा और एक कॉमन यहाँ से निकल जाएगा और तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आपका CUBE ROOT आंसर हो जाएगा। अगेन थर्ड क्वेश्चन में यही आपका है। सबसे पहले प्राइम फैक्टर निकालेंगे। प्राइम फैक्टर निकालने के बाद ग्रुप करेंगे इसको। देखिए तीन दिन का ग्रुपिंग किया जाएगा। ग्रुप करने के बाद उसमें से जो कॉमन होगा उसको निकाल लिया जाएगा और इस कॉमन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे और जो आंसर आएगा वही आपका CUBE ROOT कहलाएगा। अगेन क्वेश्चन फोर में सेम प्रोसेस है, आप लोग देख सकते हैं प्राइम फैक्टर निकाला गया है और प्राइम फैक्टर निकालने के बाद उसको ग्रुप में लिखा गया है। ओके, तो आपका आंसर 28 आया। Question two, find the cube root of the following integer. देखिए ये आपको निगेटिव में, मैंने पहले ही बताया है कि जो भी आप प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो प्राइम फैक्टर आप माइनस को हटा के निकालेंगे। ओके, और जो आंसर लिखा जाएगा उसके आगे हम लोग माइनस लगा देंगे, जो भी फैक्टर होगा उसके आगे माइनस लगा देंगे। देखिए यहाँ पे वन सेवन टू एट है तो इसके आगे हम minus two minus two minus two लगा देंगे। यहाँ ये minus two minus two minus two, यहाँ minus three minus three minus three. उसके बाद तीनों का कॉमन हम ले लेंगे यहाँ से और कॉमन लेने के बाद क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा वही आपका CUBE ROOT कहलाएगा। ओके, बस इसमें क्या है, आपको माइनस का यूज करना है। जो भी फैक्टर लिखेंगे उसके आगे आपको माइनस लिखना है। आपका बनाने का प्रोसेस सेम क्वेश्चन नंबर वन जैसा ही है, ठीक है, कोई चेंज नहीं है, but you have to put only minus sign in factor. आप फैक्टर में माइनस साइन को पुट करेंगे। ओके, देखिए two seven four four triple zero, इसका फैक्टर निकाला गया और फैक्टर निकालने के बाद यहाँ पे आपको कॉमन लिया गया और हर कॉमन में आपको क्या है, माइनस दिया हुआ है। देखिए ध्यान से माइनस दिया हुआ है, माइनस होगा तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद आपको वन फोर्टी आंसर होगा। ओके, अगेन आपका थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में भी वही है, आप तीनों का कॉमन लेंगे, फैक्टर निकालने के बाद कॉमन लेने के बाद आपको उसको मल्टीप्लाई करेंगे, आपका आंसर निकल जाएगा। Okay, now question third same आपका प्रोसेस है, sorry question four is there, ये आपका क्वेश्चन फोर हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, आपको सेम वही तरीका है, फैक्टर निकालेंगे और फैक्टर निकालने के बाद कॉमन लेंगे और कॉमन लेने के बाद मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर होगा वही आपका CUBE ROOT कहलाएगा। अब क्वेश्चन थ्री है इवेल्युएट, इवेल्युएट करना है। सबसे पहला है Cube root three eight into one twenty five, तो यहाँ एट और वन ट्वेंटी फाइव का हम लोग CUBE ROOT निकालेंगे। ओके, तो एट का CUBE ROOT होता है टू, यानी टू का two into two into two करेंगे तो एट आएगा। तो यहाँ मैंने लिखा टू पे पावर थ्री और यहाँ पे आपको थ्री लिखा हुआ है इंटू फाइव पे पावर थ्री, ठीक है, क्योंकि फाइव का फाइव को अगर थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव आता है। ओके, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है फाइव टू पावर थ्री और यहाँ थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा। ओके, यहाँ भी थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपका क्या टू इंटू फाइव, तो टू इंटू फाइव यहाँ लिखा गया है, आपका आंसर हो जाएगा टेन। ओके, यहाँ एट और वन ट्वेंटी फाइव का फैक्टर निकाला गया है। नाउ क्वेश्चन टू, सेम वही प्रोसेस है, थ्री थ्री सेवन फाइव को हम लोग CUBE के फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखा गया है seven three three seven five, इसका ये आपका फिफ्टीन का CUBE हो जाएगा और सेवन ट्वेंटी नाइन ये आपको नाइनटीन का हो जाएगा। ओके, और दोनों के CUBE को हम लोगों ने कैंसिल कर दिया, यहाँ पे ये कैंसिल हो गया आपस में और ये ये कैंसिल हो गया, और कैंसिल होने के बाद जो नंबर आया फिफ्टीन इंटू माइनस नाइन उसके हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो वही आपका आंसर कहलाएगा। Okay, again question three, that is very easy question, सबसे इजी क्वेश्चन आपका है ये। ओके, यहाँ क्या है, दोनों को हम लोग CUBE ROOT में सेपरेट कर दिए, ठीक है, जो आपका यहाँ दिया हुआ है इसको अलग अलग कर दिए, रूट थ्री, फिर आपका रूट थ्री यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको फाइव पावर थ्री और यहाँ पे फोर पावर थ्री, ये आपको थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये भी आपका थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा। देखिए ठीक है, ये थ्री थ्री कैंसिल हो गया, ये आपका थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या आपका फोर इंटू फाइव, तो आपका आंसर हो जाएगा twenty. That is very easy question, इस चैप्टर का हमको लगता है सबसे इजी क्वेश्चन यही है। Question four, find the cube root of the following rational number. जैसे आपने क्वेश्चन थ्री बनाया है सेम उसी तरीका से ही बनेगा, बस इसमें अंतर क्या है कि आपका फ्रैक्शन के फॉर्म में तरीका सेम रहेगा। फ्रैक्शन है, आप क्या करेंगे, हर नंबर का CUBE ROOT निकाल लेंगे पहले यहाँ पे, ठीक है, और CUBE ROOT निकालने के बाद उसको लिखना है। जैसे यहाँ फोर नाइन वन थ्री का सेवेंटीन CUBE ROOT होगा और थ्री सेवन फाइव का होगा फिफ्टीन, और दोनों के CUBE को हम कैंसिल कर देंगे तो आपका सेवेंटीन बाई फिफ्टीन आंसर हो जाएगा। अगेन क्वेश्चन टू, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व है और थ्री फोर थ्री है, ये दोनों का CUBE ROOT निकालेंगे हम लोग और निकालने के बाद इसको हम लोग पुट कर देंगे यहाँ पे। देखिएगा एट का हो गया, एक आपका सेवन का हो गया। ओके, और दोनों का CUBE को हम लोग कैंसिल कर दिए, आपका माइनस एट बाई सेवन ये आंसर हो जाएगा। Okay, now question three, same यही तरीका आपको दिया हुआ है। आप क्या करेंगे, इसमें क्या है ना, सिक्स एट सिक्स और टू सिक्स सिक्स टू, ये आपका किसी का CUBE नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम लोग टू से डिवाइड कर देंगे, यानी काट देंगे टू से, टू से काटेंगे ना तो आपका three four three by one three three one आएगा। ओके, तो थ्री फोर थ्री सेवन का CUBE हो जाता है और वन थ्री थ्री वन आपका इलेवन का CUBE होता है।
ठीक है, सेवन का CUBE हो जाएगा, इलेवन का CUBE हो जाएगा। आप दोनों को CUBE के फॉर्म में लिख देंगे। उसके बाद आपका सेवन बाई इलेवन, दोनों के CUBE को कैंसिल कर देंगे। यहाँ पे देखिए सेवन बाई इलेवन, इसको कैंसिल कर दिया जाएगा। यहाँ पे आपको थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, आपका आंसर बचेगा सेवन बाई इलेवन। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को बना सकते हैं। फ्रैक्शन का जो भी CUBE होगा उसका हम लोग CUBE निकाल सकते हैं, CUBE ROOT निकाल सकते हैं। Question five, by which smallest number must five four double zero be multiplied to make a perfect cube. तो इसमें आपको सेम WORKSHEET 1 जैसा क्वेश्चन है, यानी फाइव फोर डबल जीरो में हम लोग कितना मल्टीप्लाई करेंगे जो हमारा वो परफेक्ट CUBE बन जाएगा। तो सिंपल सा तरीका है, सबसे पहले हम लोग फाइव फोर डबल जीरो का प्राइम फैक्टर निकालेंगे और प्राइम फैक्टर निकालने के बाद आप इसमें चेक करेंगे कि ट्रिपलेट किसका बना हुआ है किसका नहीं बना हुआ है। तो यहाँ देखेंगे फाइव का ट्रिपलेट नहीं है, तो रिक्वायर्ड नंबर क्या हो जाएगा, हो जाएगा आपको फाइव हो जाएगा। ओके, तो five four double zero into five, तो आपका टू सेवन ट्रिपल फाइव आएगा, सॉरी टू सेवन ट्रिपल जीरो आएगा। ओके, टू सेवन ट्रिपल जीरो, और ये आपको टू सेवन ट्रिपल जीरो है वो थर्टी का CUBE है। ओके, तो इस तरीके से आप लोग निकाल सकते हैं, यानी सबसे छोटा नंबर जो मल्टीप्लाई करने का होगा वो फाइव होगा। अगर फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा टू सेवन ट्रिपल जीरो आएगा और टू सेवन ट्रिपल जीरो जो है वो थर्टी का CUBE है। Okay, question six, find the smallest number which divided. अब देखिए इसमें, इसमें आप कौन से नंबर को डिवाइड करेंगे जो आपका वन सिक्स थ्री एट फोर जो है परफेक्ट CUBE बन जाएगा। तो सेम वही प्रोसेस है, सबसे पहले हम लोग प्राइम फैक्टर निकालेंगे और प्राइम फैक्टर निकालने के बाद ग्रुपिंग करेंगे, ट्रिपलेट का ग्रुपिंग करेंगे और जो एक्स्ट्रा नंबर होगा उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे। ठीक है, यहाँ देखिए टू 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 का है, ये आपका तीनों टू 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 का ग्रुपिंग किया हुआ है, बट यहाँ आपको टू जो है ये इसका, ये इसका ट्रिपलेट आपको नहीं बना है। ठीक है, ये इसका ट्रिपलेट आपको नहीं बना, तो आपका रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा, फोर हो जाएगा। तो फोर को अगर डिवाइड कर देंगे हम लोग वन सिक्स थ्री एट फोर में, तो आपका फोर जीरो नाइन सिक्स आएगा और फोर जीरो नाइन सिक्स जो है आपको सिक्सटीन का CUBE ROOT होता है। ओके, तो इस तरीका से आप लोग नंबर को निकाल सकते हैं। अब यहाँ आपको दिया हुआ है find the cube root of the following through estimation. Estimation method से आपको बनाना है। तो सबसे पहले जो नंबर होगा उसको स्टार्टिंग का नंबर को हम लोग तीन में डिवाइड करेंगे और उसके बाद का जो नंबर होगा उसको डिवाइड करेंगे, यानी दो पार्ट में आपको नंबर डिवाइड होगा। ओके, तो पहला जो होता है आगे से आपको वो तीन डिजिट्स में डिवाइड होता है। ओके, तो यहाँ देखिए डिवाइड के बताया गया है वन टू। तो यहाँ देखना वंस डिजिट में, वंस में क्या है सिक्स फोर एट है, जो eight in its ones place, तो वंस प्लेस में आपका एट है, तो एट किसका CUBE होता है, टू का CUBE ROOT होता है। ओके, एट एट का CUBE ROOT क्या होगा, टू होगा, और यहाँ टेन बच गया। देखिए सेकेंड में क्या हो गया आपको, टेन हो गया। तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसका CUBE ROOT जो है, CUBE जो है टेन से कम होगा। यहाँ पे आपको ये देखना है ऐसा कौन सा नंबर है जिसका CUBE जो है टेन से कम होगा, तो वो आपको टू होगा, यानी टू का जो CUBE क्या आता है, एट आता है, और एट जो है आपको टेन से कम होगा। ओके, और ये लास्ट का डिजिट क्या है, एट है, तो ये आपको इसका CUBE ROOT किसका हो गया, टू का हो गया, ये भी आपका टू का हो गया, इसलिए यहाँ आंसर क्या हो जाएगा आपको ट्वेंटी टू हो जाएगा। ओके, यहाँ पे आपको इसके अकॉर्डिंग आपको एट आ गया और आपका इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे टू आ गया, तो यहाँ पे आपको आंसर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी टू हो जाएगा। ओके, तो आपको one zero six four eight जो है ट्वेंटी टू का CUBE ROOT है। ओके, now one five six to five, उसी तरह से ध्यान देना है आपको, लास्ट में वंस प्लेस है तो आपको फाइव का CUBE ROOT क्या होता है, फाइव का CUBE ROOT क्या होता है, वन ट्वेंटी फाइव होता है, तो उसके लास्ट का भी वन, आपको डिजिट फाइव आता है, तो यहाँ पे आपको लास्ट डिजिट फाइव लिया गया है। उसके बाद यहाँ देखना है कि ये जो है आपको एट, जिसे यहाँ पे एट किसका CUBE हो गया, टू रूट, टू का रूट CUBE, सॉरी एट, एट का CUBE ROOT आपको टू हो जाएगा, और यहाँ आपको फिफ्टीन दिया हुआ है, फिफ्टीन, क्योंकि एट के बाद ऐसा कौन सा नंबर है जिसका CUBE ROOT निकलेगा, ठीक है, तो एट के बाद आपको थ्री है जिसका CUBE ROOT आपको, CUBE जो है आपको ट्वेंटी सेवन निकलता है, तो हम लोग यहाँ पे थ्री पावर थ्री लिखें। ओके, तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर जो है ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको लास्ट डिजिट जो है वो फाइव है। ओके, लास्ट डिजिट आपका फाइव हो जाएगा, और स्टार ये आपको टेंस डिजिट में टू आता है, तो टेंस और लास्ट डिजिट मिला के आपको ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ओके, सेम आपको इसी तरीका से क्वेश्चन थ्री बनाया गया है। यहाँ देख सकते हैं लास्ट डिजिट को, लास्ट डिजिट का CUBE ROOT हो गया आपको एट, ये जो नंबर है इसका एट का आपका आ जाएगा, तो यहाँ पे हम लोगों ने उसको बना दिया है, ठीक है। और ये आपको फर्स्ट डिजिट है, यानी कि जो ये आपको वन वन जीरो है उसके अकॉर्डिंग आपका CUBE ROOT का फोर का निकलेगा, तो यहाँ पे आपको आंसर जो है फोर्टी एट आएगा। Then इस तरीक़ा से आपको क्वेश्चन फोर बनाया गया, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। बस आपको क्या करना है, नंबर को सही ढंग से डिवाइड करना है। नंबर अगर सही ढंग से डिवाइड कर लेंगे तो आपका आंसर एक्यूरेट आएगा। Okay, now value based question, आपका value based question है। इसमें क्या है कि students of school collected provision likes rice pulse for the flood affected people of Madhya Pradesh. These provision were packed in six cubical carton each of side measuring sixty five centimetre. तो find the volume of carton packed. देखिए इसमें क्या करना है, इसमें क्या है कि एक बॉक्स में राइस, पल्स ये सब आपको कलेक्ट करना है, ठीक है। और बॉक्स का साइज जो है, आपको एक बॉक्स का साइज जो है सिक्सटी फोर फाइव सेंटीमीटर दिया गया है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बॉक्स का क्या निकालेंगे, वॉल्यूम निकालेंगे। ओके, क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है कि आपका find the volume of carton packed, जितने भी कार्टून पैक किया गया है उस सबका वॉल्यूम निकालना है। तो छः कार्टून है, तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, side of carton equal to sixty five centimetre और नंबर ऑफ कार्टून कितना हो गया, छः हो गया। आप पहले एक का वॉल्यूम निकालेंगे, एक का वॉल्यूम निकालेंगे ना तो क्या होगा, two seven four six two five इसका आंसर आएगा। एक का वॉल्यूम निकालेंगे तब। और यहाँ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, छः का वॉल्यूम निकालने के लिए, तो यहाँ पे क्या करना है, छः को आप लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि एक को निकाल के सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका answer one six four double seven five zero centimetre cube होगा। ओके, बी का आंसर है they are learning to help the needy person at the time of natural disaster. Question 2 है, a school decided to award prizes to students for three value, discipline, cleanliness of environment and regularity in attendance. The number of students getting prize in the three categories are in the ratio 1 ratio 2 ratio 3. If the product of ratio is 162, then find the number of students getting prize for each value. देखिए यहाँ पे आपको तीन स्टूडेंट को अवार्ड डिवाइड किया गया है डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग, क्लीननेस के अकॉर्डिंग और रेगुलरिटी के अकॉर्डिंग। तो आपको उस प्राइज को डिस्ट्रीब्यूशन को निकालना है। ओके, तो यहाँ आपको प्राइज का रेशियो हो गया वन रेशियो टू रेशियो थ्री। हम लोग नंबर को एक्स मान लिए और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, one x into two x into three x equal to one sixty two. हम लोगों ने इंटू इसलिए किया है क्योंकि यहाँ लिखा है प्रोडक्ट ऑफ रेशियो लिखा है। ओके, इसलिए यहाँ पे वन एक्स इंटू होगा। तो हम लोगों ने one x into two x into three x equal to one sixty two, तीनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका थ्री टू जा सिक्स एक्स क्यूब होगा। ठीक है, थ्री टू जा six x cube by equal to one sixty two हो जाएगा। तो एक्स क्यूब निकालेंगे तो one sixty two by six हो जाएगा। तो एक्स क्यूब का वैल्यू कितना होगा, ट्वेंटी सेवन, यानी एक्स का वैल्यू हो जाएगा आपको थ्री। इसका रूट निकालेंगे, रूट निकालेंगे अगर आप ट्वेंटी सेवन का ऐसे करके तो आपको इसका आंसर हो जाएगा थ्री। ओके, ये थ्री आंसर हो जाएगा। तो एक्स का वैल्यू थ्री हो गया, टू एक्स का वैल्यू सिक्स हो गया और थ्री एक्स का वैल्यू नाइन हो गया। तो उसके अकॉर्डिंग डिसिप्लिन में थ्री हो जाएगा, क्लीननेस ऑफ इन्वायरमेंट में सिक्स हो जाएगा और रेगुलरिटी इन अटेंडेंस में आपको नाइन हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन बी है, discipline is very important in every aspects of life और always ready to clean our surroundings. Okay, ये आपका बी का आंसर हो जाएगा। अब आपका है BRAIN TEASER।
पहला क्वेश्चन हो गया tick the correct option. First में आपका हो गया cube of zero point one is equal to, आपका आंसर हो जाएगा zero point zero zero one. Okay, question B, the smallest number by which one nine four four should be multiply so that it becomes a perfect cube is, आपका सेकेंड हो जाएगा आंसर थ्री। ओके, इसमें क्या है, ऐसा कौन सा नंबर को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे वन नाइन फोर फोर में जो आपका वो परफेक्ट क्यूब आ जाएगा। सी में find the value of cube root three, और आपको यहाँ पे one zero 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 zero, यानी इसमें हम लोग इसका वैल्यू निकालेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा हंड्रेड। ओके, डी का आपका आंसर हो जाएगा zero point one and last E का आपका आंसर हो जाएगा minus one by twenty seven, क्योंकि यहाँ माइनस है इसलिए आपका आंसर यहाँ माइनस में होगा। क्वेश्चन बी का ए है find the number whose cube is one seven two eight. ऐसा कौन सा नंबर है जिसका क्यूब आपको वन सेवन टू एट है। तो हम लोग सबसे पहले इसका प्राइम फैक्टर निकालेंगे। प्राइम फैक्टर निकालने के बाद इसका ट्रिपलेट लेंगे, यानी तीन तीन का ग्रुपिंग करेंगे। ग्रुपिंग करने के बाद आपको कॉमन लेंगे और कॉमन लेने के बाद जो आंसर होगा वही आपका इसका CUBE ROOT होगा। बी में आपका फाइंड वैल्यू है two one six into minus one twenty five. तो इसको क्या करेंगे, टू वन सिक्स और वन ट्वेंटी फाइव को हम लोग रूट निकालेंगे, यानी कि आपको प्राइम फैक्टर निकालेंगे और प्राइम फैक्टर निकालने के बाद उसका ग्रुपिंग करेंगे। ठीक है, तो आप जब प्राइम फैक्टर निकालेंगे टू वन सिक्स का तो ये आपका सिक्स का हो जाएगा क्यूब, और वन ट्वेंटी फाइव का प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो वह फाइव का क्यूब हो जाएगा, और दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा माइनस थर्टी। माइनस थर्टी इसलिए होगा बिकॉज ऑफ कि आगे इसका माइनस लगा हुआ है। क्लियर? आपको बस इसमें क्या करना है, प्राइम फैक्टर निकाल के ये चेक करना है कि ये जो नंबर दिया हुआ किसका CUBE ROOT है। Okay, question C, find the cube root of zero point zero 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 one. तो हम लोग इसका CUBE ROOT निकालेंगे। देखिए यहाँ पे zero in point zero one into zero point zero one into zero point zero one, यहाँ जीरो वन छूट गया। ठीक है, तीन में मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग जीरो वन, तो आपका ये जीरो पॉइंट जीरो वन ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो zero point zero one, zero point zero one, zero point zero one आपका जीरो पॉइंट जीरो वन का क्यूब कहलाता है। क्यूब क्यूब कैंसिल हो गया तो आंसर आपका हो जाएगा zero point zero one. Okay, Now question D, what is the smallest number by which 1715 should be divided so the quotient is a perfect cube. तो 1715 में हम लोग कौन से नंबर को डिवाइड करेंगे तो वो हमारा आया हुआ नंबर जो है वो आपको cube कहलाएगा, यानी परफेक्ट cube बन जाएगा। तो सबसे पहले 1715 का हम लोग प्राइम फैक्टर निकालेंगे और उसको ग्रुपिंग करेंगे, ट्रिपलेट ग्रुपिंग करेंगे, ठीक है। तो तीन में ग्रुपिंग किया गया इसको, तो क्या हो गया आपको सेवन का ग्रुप बन गया बट फाइव का ग्रुप नहीं बना, ठीक है। तो फाइव क्या होगा, वन सेवन वन फाइव में डिवाइड कर देंगे तो आपका थ्री फोर्टी थ्री आएगा और थ्री फोर्टी थ्री जो है वो सेवन का cube होता है। questio 2 है इवेल्युएट। सो नेक्स्ट questio आपका इवेल्युएट हो गया। इसमें आपको zero point five one two और बाई zero point three four three इसका हम लोग प्राइम फैक्टर से रूट निकालेंगे, ठीक है, cube, cube root. तो आपका आएगा जीरो पॉइंट एट का cube आएगा और ये आपको थ्री फोर थ्री सेवन का आएगा। तो cube cube कैंसिल हो जाएगा, तो आपका eight by seven into ten, यहाँ पॉइंट हटेगा तो हम लोग टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ ही पॉइंट हटाएंगे तो नीचे टेन से और नीचे का पॉइंट हटेगा तो ऊपर टेन से, यानी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा eight by seven. Okay, now question two, prove that if a number is tripled then its cube is twenty seven times the cube of given number. तो इसके लिए हम लोग नंबर को ए मान लिए, ठीक है, एक वेरिएबल मान लिए ए, उसका हम लोग cube निकाल लेंगे तो ए cube हो जाएगा। अगर मान लीजिए कोई नंबर मान लिए थ्री ए, तो अकॉर्डिंग टू questio थ्री को ए से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, थ्री का cube निकालेंगे थ्री ए का, तो आपको ट्वेंटी सेवन ए cube आएगा। मतलब कहने क्या हो गया कि जो नंबर मानेंगे उसका cube जो होगा ट्वेंटी सेवन टाइम्स हो जाएगा दिया हुआ नंबर का। ओके, तो यहाँ क्या है, three a cube equal to three cube into a cube, तो ट्वेंटी सेवन ए cube हो गया। यानी अकॉर्डिंग टू जो हमारा स्टेटमेंट था वो यहाँ प्रूफ हो गया कि जो भी नंबर को अगर हम लोग ट्रिपल करेंगे, तीन गुना करेंगे, तो वो ट्वेंटी सेवन टाइम्स हो जाएगा। Question three, write cube of all natural number between one to hundred and observe the pattern. तो वन से लेके टेन तक का जितने नंबर है उसका हम लोग cube निकालेंगे। देखिए यहाँ निकाला गया है वन का cube, टू का cube, थ्री का cube, फोर का cube है, फाइव का cube है, सिक्स का cube है, सेवन का cube है, एट का cube है, नाइन का एंड लास्ट टेन का cube. अब देखना क्या है, we observe that cube of odd numbers are odd. जितने भी ऑड नंबर का cube है वो ऑड है और इवन नंबर का cube जो है वो इवन है। यही इसमें पैटर्न में पता चला।
Find the cubes of, इसका CUBE निकालना है। CUBE मतलब जो भी नंबर इसको तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका CUBE निकल जाएगा, जैसा कि यहाँ करके दिखाया गया है। ओके, इसको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। Find the value of following cube root, इसका वैल्यू निकालना है। तो सबसे इजी है, zero point zero zero eight का हम लोग CUBE निकालेंगे तो जीरो पॉइंट टू का CUBE हो जाएगा, तो आंसर हो गया जीरो पॉइंट टू। फिर sixty four by one three three one हो जाएगा तो सिक्सटी फोर का रूट हो गया, CUBE ROOT आपको फोर हो जाएगा और वन थ्री थ्री वन का आपको इलेवन हो जाएगा। ओके, तो दोनों का CUBE कैंसिल हो गया तो आंसर आपका हो जाएगा four by eleven. Then next में आपका twenty seven into two seven four four है, तो ट्वेंटी सेवन का रूट निकल गया, CUBE ROOT आपको थ्री हो जाएगा और टू सेवन फोर फोर का आपका हो गया फोर्टीन का, ठीक है। तो ये फोर्टीन का हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन, तो आपको आंसर हो जाएगा फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू। ओके, आपका ये फोर्टीन का, ये सॉरी, ये आपका हो जाएगा two in three into two into seven, तो फोर्टी टू आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपका टू सेवन फोर फोर जो है वो आपका फोर्टीन का CUBE होता है। ओके, यहाँ फोर्टीन नहीं लिखा गया है, आप इसको लिख सकते हैं या फिर ऐसे भी लिखेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट सही होगा। Now question six, find the smallest number which when multiplied with three six double zero will make the perfect cube. Further find the cube root of the product. तो थ्री सिक्स डबल जीरो में हम लोग कौन से नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे जो हमारा परफेक्ट CUBE बन जाएगा। तो सबसे पहले थ्री सिक्स डबल जीरो का प्राइम फैक्टर निकालेंगे, जैसा कि यहाँ निकाल के दिखाया गया है, ठीक है, ऐसे निकालेंगे। उसके बाद जिसका हम लोग को ग्रुप फॉर्म नहीं होगा, ट्रिपलेट फॉर्म नहीं होगा, उस नंबर को मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए यहाँ पे, यहाँ टू दिया हुआ है तो टू को कंप्लीट करने के लिए दो और एक्स्ट्रा टू चाहिए, तो यहाँ पे दो एक्स्ट्रा टू लिखा गया है। थ्री यहाँ पे दो है, थ्री को कंप्लीट करने के लिए एक और थ्री चाहिए तो थ्री यहाँ एक्स्ट्रा लिखा गया है। और फाइव आपका यहाँ दो है, एक और आपको फाइव चाहिए कंप्लीट करने के लिए, तो यहाँ एक और फाइव हो गया। यानी ये जो नंबर आएगा मल्टीप्लाई करके उसी को हम लोग थ्री सिक्स डबल जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका प्रोडक्ट जो होगा, नंबर जो होगा, आंसर जो होगा वो आपका परफेक्ट CUBE बनेगा। ओके, बस आपको ये ध्यान रखना है कि फैक्टर निकालने के बाद ट्रिपलेट बनना चाहिए। अगर ट्रिपलेट नहीं बन रहा है और ट्रिपलेट बनाने के लिए कितने नंबर का ज़रूरत है, कितने फैक्टर का ज़रूरत है, उस फैक्टर को हम लोग नीचे लिख देंगे तो वही आपका आंसर बन जाएगा। ओके, now question seven, evaluate, आपको दोनों को इवेल्युएट करना है। तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट ये आपका ज़ीरो पॉइंट थ्री का CUBE है और ये आपको ज़ीरो पॉइंट टू का CUBE है, ठीक है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर ये आपको स्क्वायर है ज़ीरो पॉइंट थ्री का और ये आपका स्क्वायर है ज़ीरो पॉइंट टू का।
सॉरी यहाँ पे एक मिस्टेक है, ये आपको देख लेंगे, ये आपको यहाँ पे जीरो नहीं होगा। ओके, ये आपका मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे जीरो हटा देंगे आप लोग, जीरो पॉइंट थ्री और यहाँ पे जीरो पॉइंट टू है, इसका CUBE हो जाएगा, और यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री और जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर हो जाएगा। आप लोग ध्यान देंगे यहाँ पे इस नम जीरो को आप लोग हटा देंगे, एक्स्ट्रा लिखा गया, बाय मिस्टेक लिखा गया है। ओके, उसके बाद यहाँ पे CUBE के फॉर्म में लिख दिया गया। जब CUBE को हटाएंगे, स्क्वायर को हटाएंगे तो आपका कुछ इस तरीके से नंबर आएगा। ओके, इस तरीके से नंबर आएगा। हम लोग जानते हैं कि डिवाइड को सॉल्व करने के लिए मल्टीप्लाई का यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, उल्टा कर देंगे, आपका कैंसिल हो जाएगा। आपका कैंसिल करने के बाद वन आंसर आएगा और one minus one equal to zero, आपका आंसर इसका जीरो हो जाएगा। ओके, उसके बाद guess the cube root of the following numbers, जैसा कि ऊपर बताया गया WORKSHEET 2 में, सेम उसी तरीका से इसको आपको CUBE ROOT निकालना है एस्टिमेशन मेथड से। ओके, जो आप लोगों ने WORKSHEET पढ़ा है सेम वही क्वेश्चन आपको BRAIN TEASER में बनाना होता है। ओके, नाउ अब आपका है HOTS QUESTION। HOTS QUESTION में सॉल्व करना है इवेल्युएट CUBE ROOT, आपको थ्री है यहाँ दिया हुआ, टू एट एट, फिर आपको सेवेंटी टू और यहाँ ट्वेंटी सेवन, इसको सॉल्व करना है। तो हम लोग इधर से सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी सेवन जो है किसका CUBE है, तो थ्री का CUBE है, तो यहाँ थ्री लिख दिया गया। देखिए हम लोग ट्वेंटी सेवन का CUBE ROOT निकाला तो उसका थ्री हो गया, तो सेवेंटी टू इंटू थ्री कितना होता है, फिर सेवेंटी टू, यहाँ पहले सेवेंटी टू दिया हुआ है और सेवेंटी टू और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन, ठीक है। फिर टू हंड्रेड सिक्सटीन किसका CUBE ROOT हो जाएगा, सिक्स का हो जाएगा। ओके, तो सिक्स आ गया। फिर टू एट एट में सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा वन सेवन टू एट, और वन सेवन टू एट जो है आपको ट्वेल्व CUBE ROOT होगा। ओके, यानी वन सेवन ट्वेल्व एट जो है, सॉरी वन सेवन टू एट जो है आपको ट्वेल्व का CUBE ROOT होगा। ओके, उसके बाद question two, three numbers are in the ratio two ratio three ratio four, find the sum of their cube. अब देखिए तीन नंबर दिया हुआ है, उसका रेशियो दिया हुआ है टू रेशियो थ्री रेशियो फोर और उसका सम दिया हुआ है रेशियो का three three nine five seven, ठीक है। जो नंबर आएगा उसका सम दिया हुआ है three three nine five seven, तो वो नंबर क्या है, तो सबसे पहले हम लोग नंबर को एक्स मान लिए, तो यहाँ पे आपका हो गया टू एक्स थ्री एक्स और फोर एक्स। ओके, और तीनों का CUBE निकालेंगे तो टू एक्स का CUBE प्लस थ्री एक्स का CUBE एंड फोर एक्स का cube equal to three three nine five seven, तो आपका हो जाएगा टू का CUBE एट एक्स, थ्री का CUBE ट्वेंटी सेवन और फोर का CUBE सिक्सटी फोर। तीनों को ऐड कर देंगे तो नाइन्टी नाइन एक्स CUBE हो जाएगा और नाइन्टी नाइन डिवाइड करेंगे थ्री थ्री नाइन फाइव सेवन से तो आपका एक्स CUBE इक्वल टू आएगा थ्री फोर थ्री, तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा सेवन। तो नंबर क्या होगा, two into seven equal to fourteen, three into seven equal to Twenty seven sorry twenty one and four into seven equal to twenty eight. Okay, ये आपका अकॉर्डिंग टू ये जो आपको माने हैं उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपका हो गया है find the cube root by estimation method. तो वैसे आपको ग्रुपिंग करना है और ग्रुप करने के बाद देखिए थ्री सिक्स थ्री टू का फर्स्ट ग्रुप है और फोर सेवन फोर वन का सेकेंड ग्रुप है। तो फर्स्ट ग्रुप का, का अगर निकालेंगे, इसका कोई भी प्राइम फैक्टर ये CUBE ROOT निकालेंगे प्राइम फैक्टर द्वारा, तो इससे कम का जो CUBE ROOT निकलेगा वो एट का निकलेगा, ठीक है। तो एट का आपका CUBE हो जाएगा फाइव वन टू, जो सिक्स थ्री टू से कम है, तो इसका यूनिट प्लेस क्या हो गया, एट हो गया। उसी प्रकार से इसका निकालेंगे तो आपको हो जाएगा सिक्सटीन का, सिक्सटीन से कम का हो जाएगा, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा वन सिक्स एट। बनाने के बाद आपको ये आंसर आ जाएगा। Okay, find the value sorry find the volume of cube surface area is one fifty metre square. Volume निकालना है CUBE का, उसका सरफेस एरिया आपको दिया हुआ है वन फिफ्टी मीटर स्क्वायर। तो हम लोग जानते हैं कि सरफेस एरिया ऑफ CUBE होता है सिक्स ए स्क्वायर, तो हम लोग साइड को ए मान लिए यहाँ पे, ठीक है, और सरफेस एरिया आपको दिया हुआ है, तो सरफेस एरिया से हम लोग साइड को निकालेंगे। देखिए यहाँ पे लिखे हम लोगों ने कि surface area of cube equal to six A square होता है, तो हम लोग सरफेस एरिया की मदद से साइड निकालेंगे, तो six A square equal to one fifty, तो A square equal to one fifty by six, तो A square equal to twenty five, तो ए इक्वल टू आपका हो जाएगा five. Okay, then volume of cube निकालेंगे, तो CUBE निकालने के लिए तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आपका one twenty five metre cube जो है आंसर हो जाएगा।